हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा कर आप लोग ठीक होंगे। और आज हम पढ़ेंगे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में class4 का जीके। अब देखिए इसमें होता क्या है कि जो भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो किस तरीके से बजाए जाते हैं, ठीक है, इन सभी के बारे में इनको अलग-अलग कैटेगरी में बांटा गया है, ठीक है ना। तो चलिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। A match, a musical instrument produce musical sounds based on types of sound they make. अब देखिए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है वो किस तरीके से म्यूजिकल साउंड के बेसिस पे क्या है, डिवाइड है, ठीक है ना, वो किस तरीके का साउंड मेक करते हैं। Musical instrument can be grouped into, देखिए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट तीन तरीके के आपके ग्रुप में डिवाइड है। पहला है wind instrument, string instrument and percussion instrument. अब देखिए यहाँ पे विंड इंस्ट्रूमेंट क्या होता है कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट म्यूजिकल जिन्हें हम हवा यानी कि हम फूंक मार के ही बजा सकते हैं, ठीक है ना, तो उसे हम क्या कहते हैं, विंड इंस्ट्रूमेंट। उसके बाद है ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनमें स्ट्रिंग लगी होती है, स्ट्रिंग को जब हम टच करते हैं तो उसमें क्या होता है, वाइब्रेशन होता है, और उसी वाइब्रेशन की वजह से क्या होता है, म्यूजिकल साउंड प्रोड्यूस होता है। और साथ ही जो है जो थर्ड नंबर परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट, इसमें क्या होता है कि जब हम किसी चीज़ को आघात करते हैं यानी कि अपने हाथ से उसको टच करते हैं, उसको पीटते हैं, ठीक है ना। तो देखिए जैसे यहाँ पे तबला है तो तबला आपको हाथ से ही चलाना पड़ता है, ठीक है ना, तो उसे हम क्या कहते हैं, परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट। तो तीन तरीके के इंस्ट्रूमेंट हो गए, विंड, स्ट्रिंग और परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट, ठीक है ना। फ्लूट में आपका जो भी विंड वाले होते हैं उनमें एयर की ज़रूरत होती है, और स्ट्रिंग वाले में क्या होता है कि हम उसमें वाइब्रेशन की वजह से साउंड प्रोड्यूस होता है। और जो थर्ड नंबर है उसमें आपका क्या होता है, जब हम अपने हाथों से उस पर चोट करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट। तो चलिए देखिए यहाँ पे क्या है कि हेल्प बॉक्स दे रखा है। हेल्प बॉक्स में वीणा, तबला, तंबूरिन, सितार, सरोद, मृदंगम, फ्लूट, हारमोनिका और शहनाई। तो इसमें हमें ये जानना है कि कौन कौन सा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है। तो देखिए चलिए अब मैं ये इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा, जूम करूँगा, ठीक है ना। चलिए तो मैं इसे थोड़ा जूम करता हूँ जिससे आपको थोड़ा सा पूरी स्क्रीन पे ये वीडियो दिखे। अब यहाँ पे मैं आपने हेल्प बॉक्स पढ़ ही लिया है तो मैं यहाँ पे एक एक इंस्ट्रूमेंट की स्पेलिंग भी लिखते हुए चलूँगा। चलिए तो पहला है आपका, देखिए ये आप देख रहे हैं क्या लिखा है, name the following wind instrument. यहाँ पे हमें विंड इंस्ट्रूमेंट्स का नाम लिखना है। तो ये जो पहला इंस्ट्रूमेंट है वो कौन सा है, तो ये है दोस्तों flute, F L U T E, flute. Flute मतलब क्या होता है, बांसुरी, ठीक है ना। अब देखिए सेकंड नंबर, सेकंड नंबर ये जो है आपका इंस्ट्रूमेंट जो दिख रहा है ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, ये है आपका शहनाई, ठीक है, शादियों में बजाई जाती है ये, ठीक है। उस्माद, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का नाम भी सुना होगा, ठीक है ना, वो बहुत अच्छा बजाते थे, ठीक है, बनारस के थे, ये भी आप ध्यान में रखिए। देखिए छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी। तो शहनाई की स्पेलिंग जो है दोस्तों, चलिए मैं अच्छे से लिख देता हूँ, S H E H N A I, शहनाई, ठीक है ना। अब देखिए थर्ड नंबर जो है ये आपका क्या है, इसे हम कहते हैं हारमोनिका। तो इसे भी हम कैसे बजाते हैं, अपने मुंह से ही बजाते हैं, और इसमें क्या ज़रूरत पड़ती है, विंड यानी कि हवा की ज़रूरत पड़ती है। तो ये हो जाएगा हारमोनिका। क्या हो जाएगा, हारमोनिका, ठीक है ना। तो ये आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। और साथ ही साथ देखिए जो फ्लूट बजाता है उसे हम क्या कहते हैं, फ्लूटिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं, फ्लूटिस्ट कहते हैं। चलिए सेकेंड नंबर पे आते हैं। String instrument produce sound when they string are vibrate. अभी मैंने आपको बताया था कि स्ट्रिंग कैसे बजता है, जब उनकी स्ट्रिंग में क्या होता है, जो इसमें छोटे-छोटे पतले पतले तार लगे रहते हैं, इन तार में जब वाइब्रेशन होता है तो क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है। तो बी नंबर पे आप देख रहे हैं कि ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, इस, इसे हम कहते हैं, ये जो इंस्ट्रूमेंट है पहले नंबर पे इसका नाम है सरोद। क्या नाम है, sarod, S A R O D, sarod, ठीक है ना। सेकेंड नंबर पे जो आपका इंस्ट्रूमेंट है उसे हम कहते हैं सितार। क्या कहते हैं, sitar, S I T A R, sitar. Third number है आपका, ये जो इंस्ट्रूमेंट आपको दिख रहा है इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है वीणा। क्या नाम है, veena, V double E N A, veena, ठीक है ना। चलिए अब हम आते हैं थर्ड नंबर पे। तो आपने ये तीनों भर लिया होगा। चलिए देखिए अब आपके सामने आता है percussion instrument produce sound when they are hit. जब इनके ऊपर हिट किया जाता है, शेक किया जाता है या स्क्रैप किया जाता है तो ये क्या होते हैं, साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो दो ढोलक के जैसे दिख रहा है ना, लेकिन ये ढोलक नहीं है, ये क्या है, तबला है। अब देखिए जो वीणा बजाता है उसे हम कहते हैं वीणा आर्टिस्ट, और जो तबला बजाता है उसे हम कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है ये तबला प्ले, ये क्या बजा रहे हैं, तबला बजा रहे हैं। तो देखिए इसी के जैसा सेम टू सेम ये दिख रहा है, तो ये क्या है आपका तबला। तो इसे हम क्या लिखेंगे, tabla, T A B L A, tabla, ठीक है ना। सेकंड नंबर पे ये जो ढोल है आपका, ठीक है ना, ये बहुत बड़ा ढोल होता है, जो नॉर्मल ढोल है उससे थोड़ा सा ये बड़ा होता है, तो इसे हम कहते हैं मृदंगम। क्या कहते हैं, मृदंगम। तो लिख लेंगे यहाँ पे मृदंगम, ठीक है ना। ये क्या है, मृदंगम है, ठीक है ना। यहाँ पे इसकी स्पेलिंग लिखी हुई है। चलिए थर्ड नंबर पे है ये जो आपका दिख रहा है ये इंस्ट्रूमेंट येलो और वाइट कलर में, ये आपका कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, इसे भी हम कैसे बजाते हैं, इसके ऊपर हिट करके, तो इसे हम कहते हैं तंबोरिन। क्या कहते हैं, तंबोरिन, ठीक है ना। तो ये क्या है दोस्तों, तंबोरिन है। तो दोस्त ये हो गया आपका वीडियो चैप्टर नंबर 16। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorial.